नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M.S ssc notes में। तो कैसे हैं सब लोग? आशा है सभी बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो कई लोग काफ़ी दिन से बोल रहे थे कि पर्यायवाची पर भी कुछ एक वीडियो आना चाहिए। तो मैं, ऐसा है कि पर्यायवाची बहुत ढेर सारे होते हैं, तो मैं उनमें से कुछ चुने हुए पर्यायवाची आज के इस वीडियो में लेके आया हुआ हूँ। उम्मीद है कि आप लोग को अच्छा लगेगा। ट्रिक के माध्यम से, समझने के माध्यम से, तरीके के माध्यम से जो भी आपको समझ में आए वो आप मान सकते हैं, लेकिन जो भी मैं समझाऊंगा वो आपके दिमाग में हंड्रेड परसेंट घुसेगा अगर आप ध्यानपूर्वक पूरा वीडियो देखते हैं तो। ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ और इस वीडियो को आप लोग जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा लाइक होगी, जितनी ज्यादा लाइक्स होगी हम अगला पार्ट भी जल्दी से जल्दी लेके आएंगे। ठीक है, और उम्मीद है ये वाला भाग आपको बहुत ज्यादा लाभ प्रदान करेगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों पर्यायवाची शब्दों से। और हाँ, शुरू करने से पहले मैं एक चीज बता देना चाहता हूं आपको। ये दो नंबर दिख रहे होंगे, इन दोनों नंबर में से आप किसी भी एक नंबर पर कॉल करके जिसको भी हमारी हिंदी की किताब चाहिए, ठीक है, अगर जिसको हिंदी की किताब चाहिए वे हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकता है या कॉल कर सकता है। और जितने भी लोग UP TET, C TET, super TET, PET, UP SI की तैयारी कर रहे हैं या जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको कंप्लीट कोर्स चाहिए, कंप्लीट हर एक सब्जेक्ट का, तो हमने सारे कोर्सेज के नए बैचेस लॉन्च कर दिए हैं, नए बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, नए कोर्सेज स्टार्ट हो चुके हैं। जिनको भी एडमिशन लेना है इन दोनों नंबर पर कॉल करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, या हमारा ऐप है जिसका नाम है M S SSC notes, इस पे आप लोग इंस्टॉल करके आप वहां पे चैट वाले माध्यम से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब शुरू करते हैं आज की क्लास। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें तो जल से आप लोग को याद रखना है। देखो, मैं जो तरीका बताऊंगा आप लोग को एकदम याद रखना है, ठीक है। मैं जो जो चीज बोलूंगा वह आप लोग को कंफर्म करना ही करना है। सबसे पहला काम आपको करना क्या है कि जल का आप लोग को पर्यायवाची याद होना चाहिए, ठीक है। तो सभी लोगों को जल का पर्यायवाची क्या होना चाहिए, याद होना चाहिए। तो जल्दी से देख लो जल का पर्यायवाची क्या होता है। तो जल का जो हमारा पर्यायवाची होता है वे होता है नीर। देखो ध्यान से, जल के पर्यायवाची में कौन कौन सा मिलता है। नीर मतलब होता है जल, फिर वारी होता है नीर का, दूसरा है अंबु, अंबु बोलते हैं, तोय कहते हैं, सलिल कहते हैं और पानी कहते हैं। ठीक है, इतना समझ में आया। ये क्या है, जल का। अब कहेंगे इसमें ट्रिक क्या थी, इसमें समझना क्या था, तो अब ध्यान से देखो। अब इसमें समुद्र, बादल, कमल, ये तीन दिख रहे हैं आपको, कौन कौन से, समुद्र, बादल और कमल। इन सब के लास्ट में तीन तीन चीजें हैं। जैसे समुद्र की बात करेंगे, ध्यान से देखो, मैं जो बताने वाला हूं बहुत ध्यानपूर्वक समझेंगे आप लोग। समुद्र है, बादल है बादल और क्या है? कमल, ठीक है, ये तीन चीज। अब देखो समुद्र क्या करता है, मुझे जल्दी से सोचिए, समुद्र में क्या होता है बताओ। सबसे पहले समुद्र में होता है पानी, ठीक है, समुद्र में क्या होता है? समुद्र में होता है पानी। और पानी क्या, पानी वहां पर धरा होता है, यानी उसने धारण किया हुआ है। किसने? समुद्र ने। समुद्र क्या करता है? पानी को धारण करता है। जब कोई किसी को धारण करेगा तो उसके लिए हम कौन सा शब्द या वर्ण प्रयोग करेंगे? वे है हमारा धी। बादल, एक बात बताओ, बादल का पानी के साथ क्या संबंध है? जल्दी से बताओ, सोचो दिमाग में कि बादल का पानी के साथ क्या संबंध है। तो जो बादल होता है वे पानी देता है, तो बादल क्या करता है? पानी देता है, तो ये दे, दो द हो गया, द फॉर्म देना, ठीक है। बादल क्या करता है? पानी बरसाता है, यानी पानी देता है पृथ्वी पर, ठीक है। उसके बाद कमल, अब बताओ कमल का पानी के साथ क्या संबंध है, जल्दी से सोचो। तो जो कमल है वे क्या करता है? जन्म लेता है, कहां पर? पानी में। ज से होता है जन्म लेना, ठीक है। जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा आत्मज, जैसे पुत्री का पर्यायवाची या पुत्र का पर्यायवाची आत्मज, पुत्री के लिए आत्मजा कर देते हैं, है ना। ये सब पर्यायवाची है, ऐसे ही निकल के आता है। जैसे सुत का, है ना, सुत में कौन सा प्रत्यय लगा दे? सुता, ये क्या बन गया? पर्यायवाची बन गया। ये सब होता है, पर्यायवाची बनाने का तरीका होता है, ठीक है। बहुत सारी चीजें हैं, बहुत ढेर सारे शब्द हैं, बहुत ढेर सारी ट्रिक्स हैं। स्टेप वाइज हम लोग एक चीज को समझे, समझते हुए चलेंगे। तो कमल क्या करता है? पानी में जन्म लेता है, और जो जन्म लेगा उसके लिए ज का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब आते हैं अपने टॉपिक पर। अब यहाँ पर देखिए मैंने क्या बताया, समुद्र क्या करेगा? पानी को धरेगा। तो नीर, नीर माने पानी, और पानी को धरेगा कौन? समुद्र। तो नीर धी। वारी, वारी का मतलब पानी, पानी को कौन धरेगा? समुद्र, तो वारधी। अंबु का मतलब पानी, पानी को धरेगा इसलिए क्या कहेंगे? अंबुधि। तोय मतलब क्या है? पानी, पानी को धारण करेगा इसलिए क्या हो गया? तोयधि। अब ये तो हो गया। अंतिम के दो शब्द आपको दिख रहे होंगे, रत्नाकर और नदीस। कहेंगे इसमें तो कहीं धारण वाला है नहीं, तो कैसे इसको कह दिए? तो आप लोग को पता होगा कि समुद्र में क्या होता है। समुद्र से जितने भी खजाने होते हैं, है ना, जैसे पेट्रोलियम भी होता है तो वो भी समुद्र में निकलता है। मतलब सारा खजाना, बहुत ढेर सारे रत्न मोती कहाँ मिलते हैं? समुद्र में। इसलिए इसको कहा जाता है रत्नाकर, ठीक है। रत्नों का राजा क्या कहते हैं? रत्नाकर कहते हैं, इसीलिए इसका नाम पड़ता है रत्नाकर। नदीस क्यों कहते हैं? नदी धन ईस, नदी का विच्छेद करेंगे क्या बना? नदी और ईस, तो नदी प्लस ईस यानी नदी का राजा, ठीक है, नदी का देवता, नदियों का देवता। क्यों? क्योंकि अंतिम में जितनी भी नदियां होती हैं सब मिलके कहाँ चली जाती है? समुद्र में चली जाती है। तो इसलिए कहा जाता है कि नदियों का देवता, इसलिए इसको कहते हैं नदीश। समझ में आया? आगे देखो बादल के लिए, नीरद, पानी को देने वाला, तो य द, पानी को देने वाला, अम्बु द, पानी को देने वाला, मेघ, मेघ कहते हैं, आप लोग जानते हैं कि मेघ कहते हैं और घन कहते हैं, है ना, घन, घनन घनन घन बरसे, है ना, ऐसे करके। अगला है कमल। कमल में देखिए नीर ज, ज मतलब क्या है, जन्म लेने वाला, तोय ज मतलब क्या है, जन्म लेने वाला, पंक ज, इसको क्या कहते हैं, पंकज। पंक मतलब क्या है, अब कहते हैं पंक होता है, यहाँ पे पानी होता नहीं, तो पंक का मतलब क्या होता है, तो पंक माने होता है कीचड़, तो कीचड़ में जिसका जन्म होता है, पंक का मतलब क्या है, कीचड़, ठीक है। तो जिसका नाम पंकज है वो ये ना समझे कि कीचड़ में जिसका जन्म हुआ है उसको कहते हैं पंकज, है ना। तो जिसका जन्म कीचड़ में होता है उसको कहते हैं पंकज। इसका मतलब क्या है, कमल। कमल कहाँ खिलता है, कीचड़ में। सरोज, सरोज आप लोग जानते हैं सरोवर, तालाब, तालाब में भी जन्म होता है या सरोवर, यहाँ पे आप लोग जानते हैं कि पानी से संबंधित है, तो पानी में जन्म हुआ है, तालाब में जन्म हुआ है। राजीव, यहाँ पर राजीव और अरविंद, ठीक है, अरविंद, ठीक है, अरविंद, ठीक है। तो ये हमारा क्या बना, किसका, कमल का। आगे देखो रात के लिए, है ना, ये रैन बीती जाए, है ना, रैन हुई चहुदेश, है ना, गोरी सोवे सेज पर मुख पर डाले केस, चल खुसरो घर आपने रैन हुई चहुदेश, है ना। तो रैन, तो रैन का मतलब क्या है, रैन बसेरा आप लोग सुने होंगे, रैन बसेरा मतलब रात का गुजारा, तो रैन मतलब रात। राका, रात को हम लोग राका भी कहते हैं। रजनी, अब देखो इनसे, अब देखो यहाँ पर मेन हमारा यहाँ पे जल था, जल से हमने निकाला दो तीन लोगों का, अब रात से देखिए कितने लोगों का निकालते हैं, ठीक है। रात से हम कई लोगों का निकालेंगे, ये भी याद रखिएगा। देखो रात में है रैन, राका, रजनी, निशा, ठीक है, विभावरी, ठीक, ये क्या है, रात के हैं। अब यहां से ट्रिक समझिएगा कि रात से कैसे बनेगा। अब रात करने वाला कौन होता है, चंद्रमा। याद रखना है चंद्रमा कब आता है, रात में। और चंद्रमा किसका राजा होता है, चंद्रमा रात का राजा होता है, ठीक है, चंद्रमा रात का राजा होता है। अब देखिएगा कैसे कैसे बनेगा। चंद्रमा को तो चांद कहते ही है ना, किसी ने मेरा चांद देखा तो चांद तो हो गया। अब आगे आता है राका धन ईश, तो क्या बनता है, राकेश, ठीक है, यानी रात का राजा। उसके बाद रजनीश, रजन ईश, रजनी मतलब क्या है, रजनी मतलब है रात, और रात का देवता रजनी ईश, तो रजनी प्लस ईश क्या हो गया, रजनीश, ठीक है। उसके बाद निशा, निशाकर, ठीक है, जब चंद्रमा आता है तो क्या हो जाती है, रात हो जाती है, इसलिए इसका नाम क्या रखते हैं, निशाकर कहते हैं, ठीक है। और शशि, शशि कहते हैं इनको, ठीक है, शशि। और अब देखो यहां से और क्या बन सकता है, इसमें देखो लिखा नहीं है लेकिन मैं बता दे रहा हूं। जैसे चोर के बारे में या राक्षस के बारे में जानेंगे, देखो है तो यहाँ पे रक्षा, राक्षस का है ना, राक्षस और चोर, इनका भी देखिएगा। जैसे यहाँ पर रजनी था तो रजनी से याद रखेंगे रजनी चर, निशा से याद रखेंगे निशाचर, ठीक है। अब जैसे शशि है तो देखो पर्यायवाची कैसे बन रहे हैं। शशिधर, शशिधर चंद्रमा कौन धारण करता है? शशिधर, गंगाधर, ये कौन है? शिव जी की बात कर रहा है, ठीक है। तो इसी तरीके से सारे पर्यायवाची बनते हैं एक दूसरे से रिलेट कर कर, ठीक है। जैसे दशानन, जिसके दस सर हो गए वे दशानन, चतुरानन, चतुर्भुज, चक्रपाणि, ये सब क्या है पर्यायवाची, ये सब एक दूसरे से संबंधित हैं। और ऐसे ही आप लोग को पर्यायवाची बनाना, ये सब तरीके होते हैं पर्यायवाची खोजने के, ठीक है। हम ऐसे डिवाइड करके समझ सकते हैं। सूर्य का देखिएगा, सूर्य का क्या बनता है, बहुत ध्यानपूर्वक देखना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। अब बताओ सूर्य का क्या करता है? दिन करता है, इसलिए कहते हैं दिनकर, ठीक है। और क्या करता है? दीवा। दिन का पर्यायवाची क्या होता है? दिन, और दीवा तो दीवा कर हो गया, ठीक है। दिन का राजा या दिन का देवता, दिन का ईश, ठीक है, दिन का ईश यानी दिन का देवता, तो दिन धन ईश कौन सी संधि उसमें हुई? गुण संधि। जुड़ेगा क्या बनेगा? दिनेश। अगला देखेंगे अंशुमाली, इनको अंशुमाली भी कहते हैं, ठीक है। और भास्कर कहते ही हैं, आप लोग जानते हैं, भानु कहते हैं, ये भी जानते होंगे आप लोग, नहीं जानते होंगे। जैसे अब देखो इससे आप लोग जानते हैं, जैसा कि आ, माना जाता है कि यमुना किसकी पुत्री है, तो यमुना जो है वे है सूर्य के पुत्री। तो यमुना के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? तरणी तनुजा, तरणी। तो एक इसका और उदाहरण होता है, वो होता है जैसे तरणी, ठीक है, सूर्य का होता है तरणी, ठीक है। और क्या होता है? तरणी तनुजा बोलते हैं। दूसरा हम कहते हैं भानुजा बोलते हैं, आपने सुना होगा एक शब्द भानुजा, ठीक है। सूर्यपुत्र के लिए क्या बोलेंगे? भानुज। सूर्यपुत्र, जैसे अगर कर्ण है, सूर्यपुत्र है, तो उसको क्या बोलेंगे? भानुज बोलेंगे। भानु से जो जन्मा हो उसको कहते हैं भानुज, और भानु से जिसका जन्म हुआ वो स्त्रीलिंग के लिए भानुजा। तो ये हमारा हुआ किसके लिए भानुजा? यमुना जी के लिए भानुज कहेंगे पुत्र के लिए, यानी सूर्य का पुत्र क्या कहेगा? भानुज कहेंगे, ठीक है। भानुज कर्ण भी कह सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। राक्षस का मैंने वैसे समझा ही दिया था आप लोगों को। यहाँ पर देखिए राक्षस के लिए क्या कह रहा है, रजनीचर रात में चलने वाले, निशाचर रात में चलने वाले, दानव, ठीक है, ये क्या है? दानव कहलाते हैं। यहाँ पर सुर है, सुर का मतलब होता है देवता, सुर का मतलब क्या है? देवता। और देवता का अपोजिट क्या हो गया, विपरीत क्या हो गया? असुर। सुरारी, इनको क्या कहते हैं? सुरारी, ठीक है।
अब देखो यहाँ पर आंख का यहाँ पर लिखा है, ठीक है, जैसे आंख का मतलब यहाँ पर है नयन से, नेत्र से, चक्षु से, लोचन से, चश्म से, चश्म और दृग, चश्मे से बनता है चश्मा, ठीक है, चश्मे से क्या बनता है चश्मा, और क्या बनता है चश्मदीद, चश्मदीद है, कैसे चश्मदीद गवाह, यानी आंखों देखी वाला बात वहां पे भी आ जाता है। अब देखो अंधे के लिए प्रयोग करते हैं नयनहीन, अगर इसी के आगे क्या लगा दे हीन, तो नयन से जो हीन है उसको क्या कहेंगे अंधा। नेत्रहीन, चक्षुहीन, लोचनहीन, चश्महीन, दृगहीन, ठीक है, ये सब, ठीक है। अब यहीं से आप लोग एक चीज और यहां से देख सकते हैं, यहाँ पे नेत्र है तो नेत्र से आप लोग लगा देंगे अगर त्रिनेत्र, ये लोचन से क्या लगा दे त्रिलोचन। समझ में आ रहा है किसका पर्यायवाची बन गया? बस पर्यायवाची ऐसे ही बनता है, ठीक है, पर्यायवाची ऐसे ही बनते हैं, सारे पर्यायवाची जितने भी पर्यायवाची हैं सब ऐसे ही बनेंगे। आज मैंने एक ये छोटा सा प्रयास किया है आप लोगों के लिए, कुछ उदाहरण लिए हैं, ठीक है, अगले भाग में और भी ढेर सारे ले लेंगे। तो जिनको भी पार्ट सेकंड चाहिए वीडियो को लाइक करो तुरंत, एम करते हैं 2000 प्लस लाइक के लिए, ठीक है। आप सबको 2000 ज्यादा लोगों को लाइक करना है इस वीडियो को, बस छोटी सी एक डिमांड है, ठीक है। और कमेंट करके भी आप लोग को बोलना है और कौन सा टॉपिक चाहिए पर्यायवाची के अलावा, जितनी भी चीजें हैं, वीडियो कैसा लगा ये जरूर बताया करो कि वीडियो अच्छा लगा बुरा लगा जो भी है वे बताया करो। और दूसरी बात, जिनको भी हमारे साथ कंप्लीट कोर्स ज्वाइन करना है, हमारी पूरी टीम हर एक सब्जेक्ट को एकदम परफेक्ट तरीके से, ट्रिकी तरीके से, शॉर्ट तरीके से, पॉइंट वाइज रिवीजन कराते हुए, पढ़ाते हुए, प्रैक्टिस सेट्स और पीडीएफ नोट्स वगैरह प्रोवाइड कराती है with recorded and live lectures. तो जिनको भी ज्वाइन करना है कोर्स हमारा, आप हमारा ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं या इन दोनों नंबर में से किसी भी एक नंबर पर कॉल कर कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और जिसको मेरी हिंदी की किताब चाहिए वो भी इसके कॉल करके जानकारी प्राप्त कर सकता है। बाकी आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा है कि आपको मेरा वीडियो, मेरा छोटा सा प्रयास आप लोग को अच्छा लगा होगा। और किसी को कोई भी समस्या हो, कुछ भी कहना हो तो आप सब मुझसे कह सकते हैं। बाकी मिलेंगे हम लोग अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।